Hey guys, good morning all of you. Myself Shweta. Dear students, today we will study fourth class of English. So now start our class. Students, ये वीडियो क्लास फोर के लिए है और क्लास फोर का थर्ड चैप्टर जो था यूनियन इज स्ट्रेंथ, वो आप लोग का कंप्लीट हो चुका था और कल मैं उसका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लेकर आई थी और मैं आज उसका क्वेश्चन आंसर लेकर आई हूँ। तो स्टूडेंट्स आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। वन नंबर जो है, what was the flock of pigeons searching. Flock of pigeons यानी कि कबूतरों का जो झुंड था वो क्या ढूंढ रहा था? तो the flock of pigeons were searching a food. Flock of pigeons were searching a food. जो पीजन्स का जो झुंड था वो क्या सोच, क्या चीज का सर्च में था? तो फूड के। Two, what did the old pigeon advise. सबसे जो बूढ़ा पीजन था उसने क्या एडवाइस दिया? This is not the field of wheat. तो बूढ़ा जो पीजन था उसने क्या एडवाइस दिया, क्या सुझाव दिया कि दिस, ये जो है this is not the field of wheat, ये गेहूं का फील्ड नहीं है, क्योंकि जो, अ, फोलर था, जो हंटर था, उसने क्या किया था कि वीट का ग्रेन क्या किया था, ग्रेन्स ऑफ वीट डाल दिया था। Third number, how were the pigeons trapped in the net. जो पीजन्स थे वो नेट में कैसे फंसे? तो when the pigeons began to eat the grains of wheat. जब पीजन्स जो थे जैसे ही ग्रेन्स ऑफ वीट को उन्होंने चूंगना शुरू किया वैसे ही वो क्या हुए, फंस गए नेट में। Four number, what did the pigeons do to lift up in the air in the net. What did the pigeons do to lift up in the net. जो पीजन्स थे वो कैसे नेट को लेकर के उड़े? तो they flew up together in the air with all their strength. वो लोग एक साथ अपनी पूरी शक्ति लगाकर जब वो लोग उड़े तो पूरे क्या नेट को ही लेकर वो लोग उड़ गए। Fifth number, where did they go for help. वे लोग हेल्प के लिए कहाँ गए? तो they went to the mouse for help. वे कहाँ पहुंचे? चूहे के पास। किस लिए? हेल्प के लिए, क्योंकि चूहा जो था उसका क्या था, पीजन्स का फ्रेंड था। तो स्टूडेंट्स आज आप लोग का थर्ड चैप्टर भी यूनियन इज स्ट्रेंथ भी आप लोग का कंप्लीट हो चुका है और ये जो क्वेश्चन आंसर है आप लोग को अपने कॉपी में फेयर कर लेना है, फेयर इंग्लिश के फेयर कॉपी में। और फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में ये जो फोर्थ चैप्टर है वो मैं कथकली एक डांस फॉर्म होता है मैं वो लेकर आऊँगी। तो डियर स्टूडेंट्स हम लोग मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।